अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाने वाले हैं दाल गोश्त। तो दाल गोश्त बनाने के लिए प्रेशर कुकर में हमने 2 बड़े चम्मच तेल को गर्म कर लिया है। इसमें हम डालेंगे साबुत मसाले। तो साबुत मसाले में हाफ पीस जावित्री का, 3 से 4 लौंग, हाफ इंच दालचीनी का, 2 तेज पत्ते और 10 से 12 काली मिर्च। मसाला जब हल्का सा तड़क जाए तो इसमें हम डालेंगे 3 मीडियम साइज की प्याज। प्याज को हल्का गुलाबी होने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज जब अच्छे से फ्राई हो जाए तो इसमें हम डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पर हमने 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लिया, ये डाल देंगे। 1 से 2 मिनट इसे भून लेंगे। थोड़ी देर अदरक लहसुन को भूनने के बाद में आधा किलो हम mutton डालेंगे। mutton को हमने पहले से धो लिया था। mutton को थोड़ी देर भून लेंगे। 3 से 4 मिनट mutton को भूनने के बाद में इसमें पाउडर मसाले डालेंगे। तो पाउडर मसालों में हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 2 टेबल स्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून नमक और 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर। 3 मीडियम साइज के टमाटर इसे बारीक काट लिया है। ये सारी चीजों को थोड़ी देर भून लेंगे। 8 से 10 मिनट मसाले को mutton के साथ अच्छी तरह भूनने के बाद अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो 1 गिलास के करीब इसमें पानी डाल देंगे, मिक्स करेंगे। अब इसका हम ढक्कन लगाएंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर रखकर 4 से 5 सीटी लगा लेंगे। mutton को हमें अच्छी तरह गलाना है। 5 सीटी लगाने के बाद में गैस को हम बंद करेंगे और इसे अपने आप ठंडा होने देंगे। चलिए तो हम प्रेशर कुकर को खोलकर देख लेते हैं। चलिए तो ये mutton को हम देख लेते हैं। mutton अच्छी तरह गल गया है, ये देखिए। गैस को मीडियम टू हाई पर रखकर mutton को हम थोड़ी देर भून लेंगे। मसाले को अच्छे से भूनने के बाद में इसमें हम डालेंगे 100 ग्राम चने की दाल। इसे हमने 2 घंटे पहले पानी में भिगा के रखा था। 1 से 2 हरी मिर्च, इसे हमने बड़े बड़े पीसों में काट लिया है। 1 टीस्पून कसूरी मेथी ये डाल देंगे। एक बार इसे मिक्स करेंगे। अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो ग्रेवी आप अपने हिसाब से रख लें, जैसी गाढ़ी पतली ग्रेवी आपको पसंद हो उस हिसाब से पानी डाल लें। हम इसमें 1 गिलास के करीब पानी डाल रहे हैं, तो ग्रेवी ना ज्यादा गाढ़ी रहेगी और ना ज्यादा पतली रहेगी। गैस के फ्लेम को मीडियम टू हाई पर रखेंगे और इसका हम ढक्कन लगा लेंगे। इसमें हम 1 सीटी लगा लेते हैं क्योंकि हमें सिर्फ दाल को गलाना है, mutton पहले से गला हुआ है। 1 सीटी आने के बाद में गैस को हम बंद कर देंगे। 1 सीटी लगाने के बाद में आप देख सकते हैं दाल गोश्त बनकर तैयार है। ये देखिए दाल भी अच्छी तरह गल गई है और ये ना ज्यादा गाढ़ी है और ना ज्यादा ये पतली है। तो इसे कर लेंगे अब हम डिश आउट। तो आप इसे बनाएं, ये आपको बहुत पसंद आएगी। आप इसे खाएं रोटी नान के साथ या फिर चावल के साथ। ये दाल गोश्त बहुत ही मजे का लगता है। ये देखिए।
इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। दाल गोश्त की recipe आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं। recipe पसंद आई हो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अगली एक नई recipe के साथ फिर हाजिर होते हैं। तब तक आप अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।